स्पीच की कक्षा में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। इन द लास्ट video, पिछली वीडियो में हमने Prepositions के दो रूपों को पढ़ लिया था, प्रीपोजिशन के दो पार्ट्स को हमने पढ़ लिया था। आ, पहला हमने डिवाइड करके रखा था प्रीपोजिशन ऑफ प्लेस, उसके बाद प्रीपोजिशन ऑफ डायरेक्शन, और आपका थर्ड है Preposition of Time. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं Preposition of Time के बारे में, यानी कि ऐसे प्रीपोजिशन जो समय के लिए होते हैं, समय के बारे में ज्ञात करवाते हैं। इनमें कौन-कौन से आते हैं इसको आप समझ लेंगे। देखिए इसमें आता है आपका एट आता है, ऑन आता है, फार आता है, सिंस आता है, इसके बाद आपका बिफोर आता है, बिफोर के बाद आफ्टर आता है, इन आता है, विद इन आता है, बाई आता है, टिल आता है, अनटिल आता है, ड्यूरिंग आता है और फ्रॉम आता है। ये जो प्रीपोजिशन आपको दिख रहे हैं इतने, ये सभी Time बताने के लिए आते हैं। किसके लिए आते हैं? Preposition of Time कहलाते हैं, क्योंकि इनका प्रयोग हम समय बताने के लिए करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और एक एक को समझते हैं। आपकी टोटल एक दर्जन है, वन डजन है, बारह ठो प्रीपोजिशन हमने इसमें इंक्लूड किया हुआ है। इन बारहों को बारी-बारी से समझते हैं। देखते हैं सबसे पहले आज, आज का हमारा प्रीपोजिशन है एट। एट का प्रयोग कहां पर होता है? Preposition of Time में, ये ध्यान रखेंगे, क्योंकि एट का प्रयोग प्लेस में भी होता है, हमने बताया था। छोटे स्थानों के लिए एट का प्रयोग करते हैं, बड़े स्थानों के लिए इन का प्रयोग करते हैं। यहाँ हमने एट Preposition of Time में भी प्रयोग किया हुआ है, तो कैसे ये आप समझ लेंगे इसका प्रयोग कहाँ होता है। तो ये ध्यान रखेंगे कि एट का प्रयोग Preposition of Time में आवर बताने के लिए किया जाता है, यानी घंटा बताने के लिए किया जाता है, समय बताने के लिए, क्या चीज, घंटा, समय बताने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। जैसे इसका एक एग्जाम्पल दे करके हम आपको बताते हैं। एक एग्जाम्पल हम कोई भी ले लेते हैं, जैसे हमने ले लिया he come here, he came here, चलिए ही कम्स हेयर ले लेते हैं normally, he comes here at four o'clock. ठीक है, क्या हो गया आपका, he comes here at four o'clock. वह यहाँ चार बजने पर आता है, यानी कितने बजे आता है, चार बजे आता है। तो इस तरीके का अगर आता है तो आप क्या प्रयोग करेंगे, एट का प्रयोग करेंगे। ऐसे ही और चीजें क्या हो सकती हैं बिना, अ, किसी सेंटेंस के प्रयोग के समझेंगे। जैसे आ गया एट डॉन, एट डॉन माने कब, ये एकदम उषा काल की बात हो रही है, उषा काल में, ठीक है, उषा काल में भी कह सकते हैं, उषा काल पर, यानी प्रभात के समय, उजाले के समय, जैसे सूर्योदय से पहले उषा काल जो होता है उसी को डान, प्रभात, समझ रहे हैं ना, ये डान जो होता है आपका प्रभात का काल कहलाता है। जैसे और क्या हो सकता है, एट डे ब्रेक, दिन टूटने पर यानी दिन निकलने पर, एट द सनसेट सूर्यास्त होने पर, ठीक है, at the sunrise, at the sunrise सूर्य निकलने पर। कब आना है? सूर्य निकलने के बाद यानी सूर्य निकलने पर। तो ये चीजें घंटा बताने के लिए, समय बताने के लिए Prepositions of Time में इसका प्रयोग कर रहे हैं। तो आपको आशा करते हैं ये समझ में आ गया होगा। जैसे और क्या हो सकता है कि एग्जांपल हम ले लेते हैं, जैसे she was reading, she was reading a novel, she was reading a novel at nine A M, at nine A M, ठीक है। इस तरीके से क्या करना है, she was reading a novel at nine A M, माने वह एक नावेल पढ़ रही थी कब, एट नाइन ए एम, नौ बजे, ठीक है, सुबह में नौ बजे ए एम की बात हो रही है। तो इस तरीके से एट का प्रयोग Prepositions of Time बताने के लिए किया जाता है। अभी आप इसके आगे देखेंगे, हम बता रहे हैं आपको ऑन का प्रयोग। चलिए दूसरा देखते हैं, दूसरा हमारा है ऑन। तो ऑन का प्रयोग कहाँ होता है? ऑन का प्रयोग डे या डेट, ध्यान रखेंगे डे या डेट के नाम से पहले किया जाता है, ठीक है। कहां पर? Prepositions of Time में। अगर समय बताना है तो डे और डेट दिया है उसके पहले ही हम ऑन का प्रयोग करते हैं। जैसे क्या होता है आप जानते हैं ना, डे क्या हो गया, जैसे ऑन मंडे, कब आना है? मंडे को, ठीक है ना। ऑन थर्सडे, जैसे ऑन संडे, ये आप देखते होंगे, ये सारी चीजें डे से पहले इसका ऑन का प्रयोग कर देना है। जैसे he will meet you on Sunday, वह आपको संडे को मिलेगा। आई, I am, आ, नहीं, I, uh, meet you, I will meet you on Tuesday, मैं आपको ट्यूसडे को मिलूंगा, ठीक है। तो ये चीजें, the meeting was held on Monday, meeting जो है मंडे को हेल्ड की गई, कहाँ कब की गई? मंडे, मंडे को। तो ये चीजें जो ऑन लगा रहा है ये दिनों के नाम से पहले। और क्या हो सकता है? ऑन ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर, माने कब? बाईस दिसंबर को। जैसे इसको पूरा कैसे कर सकते हैं, एक सेंटेंस के रूप में हम देख लेते हैं, एक सेंटेंस के रूप में इसका एग्जाम्पल लेते हैं हम। एग्जाम्पल जैसे हमने ले लिया, एक कोई भी एग्जाम्पल हम नॉर्मल ले लेते हैं। जैसे he will open the shop on twenty fifth January, तो क्या हो जाएगा आपका ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी, माने he will open the shop, वह शॉप को ओपन करेगा। कभी ओपन करेगा? On twenty fifth of January, जनवरी के 25 तारीख को, यानी कि डेट दर्शाया है तो भी ऑन का प्रयोग करेंगे, डे दर्शाया है तो भी। अगर यहीं पर दिया होता है he will open the shop on Sunday, तो क्या हो जाता है, वह रविवार को अपनी दुकान खोलेगा। तो दिन आ जाए या फिर आपका डेट और समय दर्शाने के लिए Time आ जाए तो आपका कहाँ पर प्रयोग करना है, Prepositions of Time में ऑन का प्रयोग कर सकते हैं। चलिए तीसरा देखते हैं हमारा फॉर का प्रयोग। तो देखेंगे अगला हमारा है फॉर का प्रयोग। आप जानते हैं कि फॉर का प्रयोग परफेक्ट या परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में ही किया जा सकता है, इसको आप जानते रहेंगे। कहां पर किया जा सकता है? परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में ही फॉर का प्रयोग होता है। किस चीज के लिए? Prepositions of Time दर्शाने के लिए। निश्चित समय के लिए सिंस का प्रयोग कर देते हैं, अनिश्चित और अनिश्चित समय के लिए फॉर का प्रयोग कर देते हैं। तो अगर हम चाहें तो पॉइंट ऑफ Time माने इसका प्रयोग हमें पीरियड ऑफ Time दर्शाने के लिए होता है। पीरियड ऑफ Time दर्शाने के लिए इसका प्रयोग करते हैं, किसका? फॉर का। और सिंस को भी चलिए साथ में ही देख लेते हैं। सिंस का प्रयोग जो है पॉइंट ऑफ Time दर्शाने के लिए किया जाता है, पॉइंट ऑफ Time दर्शाने के लिए किया जाता है। जैसे he has been working in his field for 4 days, ठीक है, he has been working in his field for 4 days, वह 4 दिन से अपने खेत में काम कर रहा है। तो क्या हो गया, अगर यहीं पर निश्चित होता कि रविवार से कर रहा है तो यहां पर हो जाता सिंस संडे। बात समझ में आ रहा है ना, ये आप लोग जानते हैं, ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है। सिंस फॉर आपका period, uh, preposition of time clear है। सिंस और फॉर, निश्चित समय है तो सिंस, अनिश्चित समय है तो फॉर का प्रयोग करते हैं। यानी पॉइंट ऑफ Time है तो सिंस का प्रयोग, पीरियड ऑफ Time है तो फॉर का प्रयोग करेंगे। तो ज-, यहाँ पर हो गया आपका, ठीक है, ये चीजें आप जानते रहेंगे। अब हम चलते हैं सीधा बिफोर और आफ्टर को साथ में ही समझ लेते हैं, बिफोर और आफ्टर को देखते हैं। चलिए देखते हैं, अगला है हमारा बिफोर एंड आफ्टर। आफ्टर और बिफोर को समझते हैं, इसको भी जानते रहिए आप। इसका भी प्रयोग पॉइंट ऑफ Time और पीरियड ऑफ Time दर्शाने के लिए किया जाता है। पीरियड ऑफ Time दर्शाने के लिए इसका प्रयोग होता है, ये आप आसानी से इसको जानते रहेंगे, ठीक है। पॉइंट ऑफ Time और पीरियड ऑफ Time दर्शाने के लिए पास्ट टेंस में और फ्यूचर टेंस में किया जाता है। चलिए जैसे एग्जाम्पल के माध्यम से बिफोर को समझते हैं। सबसे, सबसे पहले बिफोर को समझते हैं। बिफोर का मतलब पहले और आफ्टर का मतलब बाद में। जहां ऐसा अर्थ निकलता हो पहले और बाद में, वहां पर भी आप लगा सकते हैं। ये अत्यंत सरल है, इसको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है आपको, बहुत परेशान होने की जरूरत नहीं। जैसे I will complete this work. I will complete this work, मैं यह कार्य पूरा कर लूंगा या मैं यह कार्य पूरा करूंगा। कब? बिफोर अक्टूबर, अक्टूबर से पहले। तो पहले शब्द आ गया तो बिफोर लग गया। अब क्या करना है, बाद का एक देख लेते हैं। जैसे Jayant return this book to me, Jayant यह पुस्तक मुझे देगा, सॉरी रिटर्न वापस, जयंत ने यह पुस्तक मुझे वापस कर दिया। कब? आफ्टर ए मंथ, एक महीने के बाद। यहाँ आफ्टर लग रहा है तो एक महीने के बाद वापस किया था। जयंत ने मुझे यह पुस्तक एक महीने के बाद वापस किया था। तो ये चीजें आ गई आपका। Jayant return this book to me, Jayant ने मुझे यह पुस्तक वापस दिया था। कब? आफ्टर ए मंथ, एक महीने के बाद। चलिए अब इन और विद इन को समझ लेते हैं। अब चलिए समझते हैं इन और विद इन को। इन और विद इन का प्रयोग कहाँ होता है, तो जान लेंगे कि Prepositions of Time में, Prepositions of Time में आफ्टर के स्थान पर, ठीक है, आफ्टर के स्थान पर हम किसका प्रयोग करते हैं? आफ्टर के स्थान पर हम इन का प्रयोग करते हैं। आफ्टर के स्थान पर इन और बिफोर के स्थान पर विद इन का प्रयोग करते हैं। कहां पर? फ्यूचर टेंस में। ध्यान रखेंगे, Prepositions of Time में फ्यूचर टेंस में आफ्टर के स्थान पर इन और बिफोर के स्थान पर विद इन का प्रयोग होता है। कहां पर? पीरियड ऑफ Time दर्शाने के लिए। क्या चीज? पीरियड ऑफ Time दर्शाने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। जैसे आपको एग्जाम्पल देते हैं, बहुत आसानी से आप एग्जाम्पल समझ जाओगे। बहुत ही सिंपल तरीका है इसको समझने का। एग्जाम्पल को आपको मैं दे देता हूं, आप समझ जाओगे। पीरियड ऑफ Time दर्शाने के लिए पीरियड ऑफ Time में क्या करना है, तो देखिए हम इसको ऐसे भी समझ सकते हैं एग्जाम्पल के रूप में। जैसे में का प्रयोग होता है तो इन लगाएंगे और में के अंदर माने किसी चीज के अंदर ही, विद इन माने इतने समय में ही, तो क्या करना है आपको विद इन लगाना है, ठीक है ना। जैसे मैं दो वर्ष में ही इसको मैनेज कर लूंगा, इसको सब कुछ कर लूंगा, तो विद इन, विद इन टू, मतलब मैं दो घंटे में वापस आता हूँ विद इन टू आवर, और दो घंटे में वापस आऊंगा, ठीक है, तो क्या हो जाएगा इन का। जैसे नॉर्मल सा प्रयोग हुआ है, Time और भी बढ़ सकता है, घट सकता है, तो कोई दिक्कत नहीं, इनका प्रयोग कर सकते हैं। और एकदम कंफर्मेशन रिपोर्ट है, जैसे विद इन के अंदर ही, दो घंटे के अंदर ही वापस आ जाऊंगा, तो विद इन, ठीक है। जैसे इसका एग्जाम्पल और देख लेते हैं। पहला एग्जाम्पल हमने लिया है, she will inform you in a month. She will inform you, वह आपको इन्फॉर्म करेगी, सूचित करेगी, इन ए मंथ, एक महीने में, एक महीने में वह आपको इन्फॉर्म करेगी। और यहीं पर हो जाता है विद इन अ मंथ, एक महीने के अंदर, ठीक है। जैसे शी विल मैनेज एवरीथिंग, वह सब कुछ मैनेज कर लेगी, वह सब कुछ नियंत्रित कर लेगी, कितने देर में, विद इन अ ईयर, एक वर्ष के अंदर ही।
बात समझ में आ रहा है ना? एक वर्ष में ही वह सब कुछ मैनेज कर लेगी। ये चीजें आपको विद इन और इन का अंतर दर्शाने के लिए किया जाता है। अब हम समझते हैं अगला अपना जो भी दिया होगा बाई। नेक्स्ट देखते हैं हमारा है बाई। बाई का प्रयोग Prepositions of Time में पॉइंट ऑफ Time दर्शाने के लिए किया जाता है। जैसे Examples हम देख लेंगे, यहाँ पॉइंट ऑफ Time कहाँ दर्शा रहा है, by Sunday, by Sunday I had been exhausted, ठीक है ना, बाई संडे। तो यहाँ पर पॉइंट ऑफ Time दिखा रहा है, बाई जो हमारा दिखा रहा है ये संडे, देखिए यहाँ पर क्या आ गया है, डेज नेम आ गया है, इसलिए ये Time को दर्शाने का काम कर रहा है बाई, ठीक है। जबकि यहाँ ज़्यादातर इसका प्रयोग द्वारा के रूप में होता है, जैसे by me, by you, by bicycle, by motor car, ये सारी चीज़ें डिस्टेंस विस्टेंस दर्शाने के लिए की जाती हैं, डायरेक्शन दिखाने के लिए कई जगह इसका प्रयोग कर देते हैं। लेकिन क्या है कि यहाँ पर पॉइंट ऑफ Time यानी Prepositions of Time में बाई का प्रयोग किया गया है। अब हम चलिए समझ लेते हैं टिल और अनटिल को। अभी तक हमने पढ़ लिया बाई को, विद इन को, in, after, before, since, for, at और ऑन का अध्ययन कर लिया है। अब हम चलिए समझते हैं टिल और अनटिल को। तो देखिए अगला है हमारा टिल और until. Till and until, until के बारे में समझते हैं। इसका क्या मतलब होता है, टिल माने तक होता है, अनटिल माने तक, यानी दोनों का अर्थ तक होता है, यानी कि जब तक क्लियर ना हो जाए तब तक अनटिल है, और टिल का मतलब तक है, नॉर्मल सी चीजें। जैसे एक देख लेते हैं, ये दोनों साथ में भी प्रयोग किया जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जैसे they will wait for you, for you, they will wait for you, आपके लिए वे इंतजार करेंगे। They will wait for you, वे इंतजार करेंगे, फॉर you माने तुम्हारा, कब तक, टिल तक, मंडे नेक्स्ट, मंडे नेक्स्ट तक, या अनटिल माने मंडे नेक्स्ट तक, दोनों का मतलब एक ही हुआ। मंडे नेक्स्ट माने तुम्हारे आने तक, मंडे नेक्स्ट तक तुम्हारा इंतजार करेंगे। You are to stay in the bed, in bed, you are to stay in bed माने आप बेड पर ही स्टे रहेंगे, क्या, कब तक, अनटिल या टिल मंडे नेक्स्ट, अगले मंगलवार, सॉरी मंडे, सोमवार तक की बात कर रहे हैं। तो यानी टिल और अनटिल तक दर्शाने के लिए, यानी कि पीरियड दर्शा रहा है। ये क्या दर्शा रहा है आपका, पीरियड दर्शाने का काम कर रहा है, सॉरी पीरियड का नहीं बल्कि पॉइंट का, माफ करेंगे, पॉइंट दर्शाने का काम कर रहा है, पॉइंट ऑफ Time दर्शाने का काम कर रहा है। अब हम चलिए समझते हैं अगला हमारा है ड्यूरिंग। चलिए देखते हैं अगला है हमारा ड्यूरिंग। ड्यूरिंग का मतलब होता है दौरान, ध्यान रखेंगे इसका सीधा अर्थ निकलता है दौरान, यानी अवधि बताने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, यानी ड्यूरेशन दर्शाता है। ये क्या दर्शाता है, ड्यूरेशन दर्शाने का काम करता है, अवधि दर्शाने दर्शाने का काम करता है या टाइमिंग बताता है इस दौरान आप क्या कर रहे हैं या ये चीज़ें। जैसे कि एग्जाम्पल के माध्यम से हम इसको देखते हैं, दो एग्जाम्पल हमने लिया है। ड्यूरिंग दी वार, युद्ध के दौरान या युद्ध के समय, युद्ध के अवधि में मेनी पीपल सफर्ड हार्डशिप, बहुत सारे लोग जो है हार्डशिप सफ़र कर रहे हैं, फील कर रहे हैं, यानी झेल रहे थे, कठिनाइयों का सामना कर रहे थे। बात समझ में आ रहा करे माने बहुत सारे पीपल्स ने सफर्ड माने कठिनाइयों का सामना किया, बहुत सारे पीपल ने कठिनाइयों का सामना किया। किसके दौरान? ड्यूरिंग दी वार, युद्ध के दौरान। तो ये युद्ध के दौरान की जो बात हो रही है, ये ड्यूरिंग आपका अवधि दर्शा रहा है, तो यानी Prepositions of Time दर्शा रहा है। जैसे अभी आज मॉडर्न एज में लॉकडाउन चल रहा है, हम सभी लोग लॉकडाउन में सफ़र कर रहे हैं, पीड़ित हैं, बहुत सारे लोग पैदल जा रहे हैं। तो पूछा जा सकता है, कल को आपसे पूछा जा सकता है what were you doing during the lockdown, आप लॉकडाउन के दौरान क्या कर रहे थे? What were you doing during the lockdown, lockdown के दौरान आप क्या कर रहे थे? ऐसा ही एक एग्जाम्पल हमने लिया है, what will you do, what will you do, आप क्या करोगे during the lockdown six, lockdown six के दौरान। यदि लॉकडाउन सिक्स हो गया तो ड्यूरिंग आ गया, देख रहे हैं ना, के दौरान आप क्या करोगे, ये चीजें आपको क्या करना है, ये आपका दर्शा रहा है, अवधि दर्शाने का काम कर रहा है, यानी ड्यूरेशन दर्शाने का काम कर रहा है। तो चलिए अब लास्ट है हमारा, आप हम उसको समझ लेते हैं फ्रॉम को, और अंतिम है। तो आज की वीडियो आपको कैसी लग रही है ये भी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए। वीडियो में आप लोग कमेंट कम कर रहे हैं, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो कमेंट तो करिए, आप अपना नाम लिख के भेजिए ताकि हम अगले वीडियो में आपके नाम को इंक्लूड कर सकें। ठीक है, चलिए देख लेते हैं, लास्ट है हमारा फ्रॉम। ये देखते हैं फ्रॉम का प्रयोग, फ्रॉम माने से, यानी कि देख रहे हैं इसका पॉइंट ऑफ Time के लिए, Prepositions of Time में पॉइंट ऑफ पीरियड दर्शाने के लिए, पॉइंट ऑफ Time दर्शाने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाएगा। तो देखते हैं क्या होता है इसका प्रयोग, कहाँ कहाँ इसका प्रयोग हो सकता है। तो पॉइंट ऑफ Time के लिए इसका प्रयोग कैसे करते हैं, इसका एग्जाम्पल हमने यहाँ पर इंक्लूड किया हुआ है, चलिए देख लेते हैं। जैसे he will start coming here, he will start, वह शुरुआत करेगा, कमिंग here यहाँ पर आना, कब से, फ्रॉम नेक्स्ट मंथ, अगले महीने से, अगले महीने से वह यहाँ पर आना प्रारंभ करेगा, शुरू करेगा। तो फ्रॉम का प्रयोग क्या हो गया, आप देख सकते हैं फ्रॉम का प्रयोग यहाँ पर समय दर्शा रहा है, इसलिए हम क्या करेंगे, Prepositions of Time में भी फ्रॉम को रखेंगे। एक एग्जांपल हमने और लिया है, देख लो, माय फ्रेंड लिव सितंबर से लेकर के नवंबर तक। तो आज की वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को करिए लाइक, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या अभी आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी को पता होना चाहिए कि मैथ की क्लास रात्रि को आठ बजे चल रही है। English की क्लास जो अभी आप देख रहे हैं यह रात्रि नौ बजे स्टार्ट हो रही है, जबकि विज्ञान की कक्षा सुबह छः से आठ के बीच में संचालित की जा रही है। तो इन तीनों Time पर आप अपने पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rama Sir पर ज्वाइन करें और इसको देखना ना भूलें। आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।